हेलो एवरीवन, मैं हूँ निशा निशाज मेनू में आपका स्वागत है। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को। और आज मैं बनाने वाली हूँ पनीर टिक्का काठी रोल। आ, इसके लिए हमें चाहिए हंकड़ दही को अच्छे से हमें इससे पानी निकाल लेना है। और इसमें साथ में मैंने डाला है एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच तीखी लाल मिर्च पाउडर और दो से तीन चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च लेनी है अच्छे कलर के लिए। और साथ में मैंने लिया है एक से डेढ़ चम्मच चाट मसाला, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है। साथ में हमें लेना है काला नमक, हाफ़ टी स्पून मैंने काला नमक लिया है, इससे भी फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। साथ में हमें लेना है रॉक सॉल्ट, सादा नमक, आप जो भी यूज़ करते होंगे आप अपने टेस्ट के हिसाब से लेंगे इसे भी। और ये काठी रोल आप ज़रूर ट्राई करिएगा, बहुत ही अच्छा बनता है। अब इसमें डालना है हमें थोड़ी काली मिर्च का पाउडर, वन फोर टीस्पून सफिशिएंट है। साथ में अब इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए कलर बहुत ही अच्छा है और खाने में भी उतना ही अच्छा बनेगा ये। ध्यान रखिएगा कि दही हमारी बहुत ही गाढ़ी होनी चाहिए। अब मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा गरम मसाला। साथ में लिया मैंने चना सत्तू। आप इससे बेसन को भी भून के अच्छे से डाल सकते हैं इसमें। और दो से तीन टेबलस्पून मैंने लिया है। वन टीस्पून मैंने लिया है जिंजर गार्लिक का पेस्ट। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। बाइंडिंग के लिए हमने डाला है चना सत्तू। साथ में गरम तेल लिया है मैंने। सरसों का गरम तेल अच्छे से करके डालना है। जब हम डालेंगे ये एकदम गरम ही होना चाहिए और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है। और साथ में मैंने लिया है गरम मसाला, मैंने दोबारा डाला है। आप और एक बार मैंने पहले भी डाला था और बाद में भी डाली, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और इसमें अब मैंने डाला है कसूरी मेथी। अब इन सबको हमें अच्छे से मिक्स करना है। अब वेजिस को देखिए, टमाटो के हमें पीस करने हैं, उसके बीज हमें रिमूव करने हैं। साथ में प्याज को इस तरीके से डाइस में करना है और शिमला मिर्च को भी। पनीर के हमें क्यूब्स है अपने हिसाब से छोटा बड़ा आप जैसे भी कर सकते हैं। अब इस अब सबको हमें अच्छे से बैटर में मिक्स कर लेना है। और ये देखिए, और इसे हमें चम्मच से मिक्स नहीं करना, अपने हाथों से ही अच्छे से मिक्स करना है ताकि पनीर के जो क्यूब्स है वो टूटे ना। और इसे हमें रख देना है कम से कम एक से दो घंटा, या आप आधे घंटे में भी बना सकते हैं। अब हमें पैन लेना है, पैन में थोड़ा सा तेल डाल लेना है।
और हमारा जो मैरिनेशन जो है अच्छे से हो चुका है। अब इसे हमें इसी गरम तेल में हमें डाल लेना है और इसे हमें अच्छे से भून लेना है। भूनने से जो है अच्छा टेस्ट आता है और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। आप ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। तो इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। अब हम इसकी रोटियाँ बेल लेते हैं काठी रोल के लिए। और इस तरीके से हमें बेल लेना है। आटा हमारा जो है एकदम सॉफ्ट होना चाहिए और इस तरीके से फोल्ड करते हुए हमें इसकी लोई बना लेनी है ताकि जो है, जो रोटी हम बेलेंगे वो लच्छेदार होनी चाहिए। और इसी तरीके से फोल्ड करके ही इसको हमें अच्छे से बेल लेना है। खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। और ये देखिए हमारी रोटी बेल के हो चुकी है, तवा भी गर्म है और इसे हमें दोनों तरफ से सेक लेना है। हमें ज़्यादा नहीं सेकना है, जैसे हम रोटी सेकते हैं उस तरीके से हमें नहीं सेकनी है। और ये देखिए दोनों तरफ से हमारी जो रोल है हमारा अच्छे से सिक चुका है। तो चलिए इसकी हम करते हैं, इसको हम रैप करते हैं। तो रोटी को ऐसे रखना है और जो हमने बैटर रेडी किया था वो इस तरीके से हमें फोल्ड करके रखना है, बीचों बीच डालना है। पुदीने के और हरी धनिया की चटनी है उसे हमें डाल लेना है। आप मेरे चैनल पे इसकी रेसिपी देख सकते हैं चटनी की। और साथ में हमें लेने हैं लच्छेदार प्याज लेनी है, थोड़ी सी हमें धनिया डाल लेनी है और थोड़ा सा हमें नींबू इसमें निचोड़ लेना है। और साथ में इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा काला नमक, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। और साथ में आप इसमें मेयोनीज़ का भी यूज़ कर सकते हैं, इससे फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। और ये देखिए इस तरीके से बहुत ही लाजवाब और टेस्टी सब्जी और पनीर काठी रोल हमारा तैयार हो गया है। और ये देखिए धनिया से लास्ट में हम गार्निश करेंगे इसे अच्छे से और इस तरीके से हमें अच्छे से फोल्ड कर लेना है। और ये देखिए बेहतरीन हमारा पनीर, तंदूरी पनीर काठी रोल बन के तैयार है। और इस तरीके से आप बहुत ही अच्छे तरीके से इसे रैप करना होता है ताकि इसे निकले ना। आप इसमें बीचों बीच कट कर दीजिएगा। और ये देखिए ये हमारा बन के तैयार है खाने के लिए। और इसे आप फॉइल पेपर में या बटर पेपर पे आप पैक करके इस तरीके से आप दे सकते हैं। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। तब तक के लिए फिर मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Till then take care, bye bye.